हेलो दोस्तों कैसे हैं आप और स्वागत है आप कमार इस वीडियो में तो रिसेंटली आपने बलेक होल की फोटो देखी होगी जिसमें आपको बलेक होल का ये राउंड शेप नज़र आ रहा होगा जो की लाइट की तरह जल रहा है और आजू बाजू अंधेरा है तो आज हम इसी की उपर डिटेल में डिसकस करने वाले हैं तो बीना देरी के चली शुरू करते हैं ये जो बलेक होल आप देख रहे हैं ये अर्थ से 500 मिलियन ट्रिलियन किलोमीटर दूर है और जिसकी फोटो घीची गई है आज टेलिसकोप के एक नेटवर्क के थूप जो की दुनिया के अलग-अलग जगापर रखे हुए थे इन से भी टेलिसकोप के एक नेटवर्क से इवेंट होराइजन टेलिसकोप बनता है मतलब E.H.T. और इसी के कारण हम इतने बड़े ब्लेक होल की फोटो को कैप्चर कर पाए और ये पुरा एक्सपेरिमेंट प्रोफेसर फैल्क के सुपरविजन में हुआ है जो की रेड़ पाउड यूनिर्सिटी निदर लेंड से है और ये ब्लेक होल जिस गेलेक्जी में पाया गया है उसे M.A.T. से उनाम दिया गया है प्रोफेसर फैल्क कहते हैं कि हम जो तस्वीर में ब्लेक होल देख रहे हैं वो एक्चुली में हमारे सोलार सिस्टम से कई गुना बढ़ा है इस ब्लेक होल का मास 6.5 बिलियन टाइम्स जादा है सूरज के मास से और जिसका साइज 3 मिलियन टाइम्स जादा है अर्थ के साइज से प्रोफेसर फैल कहते हैं कि हमें अभी भी जानने की जरूरत है कि इसमें लाइट कैसे निकल रही है इस image में आपको एक ring of fire देखने को मिलती है वो बनता है सुपर heated gas के जलने से और इस ring से जो light निकलती है जो की पुरी galaxy को combine भी कर दिये जाए तो इतना bright light हमें देखने को कहीं नहीं मिलता है और यही इसका सबसे बड़ा कारण है कि हम इतने दूर होने के बावजूद इसे देख पा रहे है dark circle के center पे वो point है जहाँ पर gas enter होती है black hole में और उस center के अंदर कुछ ऐसी जगा है जहाँ पर gravitational pull इतना ज़्यादा होता है कि अगर वहाँ light भी जाए तो वो भी वहाँ से निकल के वापस नहीं आ सकती black hole की तस्वीर match करती है theoretical black hole की imagination से जो कि हमें Hollywood की movies में भी देखने को मिलता था black hole की ये तस्वीर Einstein की theoretical imagination से बिलकुल मिलती है और एक बार फिर Einstein बिलकुल सही साबित होते है अब बात करते हैं कि इस experiment की शुरुआत कैसे होई तो प्रोफिसर फैल को ये idea आया जब वो अपने college में PhD कर रहे थे ये बाते 1993 की तब वो ऐसा कुछ करना चाहते थे तब वो नहीं लगा कि possible हो सकता है कि अगर certain type के radio emissions को generate किया जाए black hole के चारों तरफ जो कि इतने powerful हो कि जब हम उने telescope से देखें तो black hole उसमें detect हो पाए 20 साल तक अपना case लड़ने के बाद प्रोफिसर फैल का अपना experiment चालू कर पाए और उन्हें European Research Council से fund मला इस project को चालू करने के लिए The National Science Foundation और East India की agency मिलकर उन्होंने भी इस project को fund किया और 40 million euro के budget के साथ इस project को start कर दिया कोई single telescope इतना powerful नहीं हो सकता था जो कि इस पूरे black hole को capture कर पाए इसलिए दुनिया भर में 8 अलग लगे जगा पर 8 telescope लगाए गए और इस सभी का एक network बनाया गया जिसे event horizon telescope कहते हैं इस पूरे project को करने में 200 scientist की एक team बनी है जितने information वो gather कर पाए इसे internet के थुरू एक जगा से दूसरे जगा पहुंचाना बहुत impossible था क्योंकि data का size बहुत बढ़ा था इसलिए इसमें 1000 हार्ड drives का use किया किया जिसे plane से एक जगा से दूसरे जगा लिजाया जाता था तो दोस्तों ये था कुछ impossible था जो कि अब possible हो चुका है अब ये तक हम मार्स में जाने के बाते करते थे बट अब हमने ब्लेक होल तक रूण निकाला है स्टीपन होकिल ने अपने पूरी जिंदगी इस चीज पर रिसर्च किया और हमें दुखे कि ये देखने से पहले ही उन दुनिया में नहीं रहे नहीं तो आज साइंस की जीट को देखकर वे बहुत खुष होते तो दोस्तों यहीं थे आज की वीडियो तो अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक स्वस्त रहें, मस्त रहें, बाई बाई